Hello everyone, welcome back to my channel Aaru Angel vlogs. Guys, अभी जुलाई का मंथ है, लगभग सभी जगह बारिश होनी शुरू हो चुकी है, अच्छी खासी बारिश हो रही है और हमारे बगीचे में, हमारे गार्डन में भी पेड़ पौधे काफ़ी अच्छे हो रहे हैं। फूलों की इस वक्त बाहर आ चुकी है और यही सही मौसम है कि आप इस मौसम में अलग अलग प्रकार के अलग अलग प्लांट्स की कटिंग को ग्रो कर सकते हैं, चाहे वो परमानेंट प्लांट हो या आपके कोई फ्लावरिंग प्लांट हो। जैसे कि मेरे पास है ये guldaudi का प्लांट, ये मेरा मदर प्लांट है और मैं इससे अब कटिंग ग्रो करने वाली हूँ। ये सही समय है guldaudi के प्लांट की कटिंग लगाने का, ताकि आप सर्दियों में अच्छी फ्लावरिंग उससे ले सकें। मदर प्लांट पर भी फ्लावर आते हैं, लेकिन कटिंग में काफ़ी अच्छे फ्लावर आते हैं जो प्लांट आप कटिंग से ग्रो करते हैं। तो इस तरह का यदि मदर प्लांट आपके पास बचा हुआ है तो आप उससे कटिंग लीजिएगा। देखिए यहाँ से टिप की कटिंग आपको लेनी है, लगभग चार से पाँच इंच की आपको टिप की कटिंग लेनी है और उसको इस तरह से कट करके उसकी आप लीव्स वगैरह हटा दीजिए और काफ़ी अच्छे से आप कटिंग ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको दिखाती हूँ कैसे हमें कटिंग ग्रो करनी है। देखिए मैंने कुछ टिप की कटिंग ले ली है और इनकी नीचे की लीव्स भी मैंने हटा दी है। फ्रेंड्स, हमें जो सोइल मीडिया लेना है वो मैंने मिट्टी फिफ्टी परसेंट मैंने गार्डन सोइल ली है और फिफ्टी परसेंट ही मैंने सैंड लिया है, जो कंस्ट्रक्शन वाली सैंड होती है, उनको मिक्स करके आप देख सकते हैं मैंने एक थैले में भर लिया है और मैं इसी में ही अपनी कटिंग ग्रो करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, आसानी से इस रिवर सैंड में जो ये कंस्ट्रक्शन वाले सैंड होती है, मिट्टी मिक्स की हुई है, आसानी से ये कटिंग्स ग्रो हो जाती है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है। गमले में मैं इन्हें नहीं लगा रही हूँ, मैंने एक थैली ली है, ये मेरे पास थैली पड़ी हुई थी तो मैंने उसमें ग्रो कर रही हूँ। इससे कटिंग निकालने में काफ़ी आसानी होती है। गमले वगैरह में हम लगाते हैं तो कटिंग की जो रूट्स होती है वो टूट जाती है गाइस। तो मैं जो भी कटिंग ग्रो करती हूँ इसी तरह से जो भी मेरे पास पैकेट वगैरह होते हैं नमकीन वगैरह के, उन्हीं में मैं कटिंग्स ग्रो करती हूँ, काफ़ी अच्छा मुझे रिजल्ट मिलता है। तो मैं गमलों में कभी कटिंग ग्रो नहीं करती, इसी तरह से कटिंग ग्रो करती हूँ। आप जहाँ पे आपको रखना है आप ये पैकेट वहाँ पर रख लीजिए, उसमें मिट्टी डाल दीजिए, एक जगह रखिए, इसको बार बार उठाना नहीं है और बस यहीं आप इसको पानी डालते रहिए। ऐसी जगह में रखिएगा जहाँ तेज़ धूप ना आती हो, सेमी शेडी एरिया हो, हल्की हल्की वहाँ धूप भी आती हो और अधिकतर छाँव रहे। तो फ्रेंड्स बस हम इस तरह से अपनी कटिंग्स ग्रो कर लेंगे। देखिए मैंने अपनी सारी कटिंग लगा दी है और पानी इस तरह से डालना है आपको, एक तरह से छिड़काव करके। ये मैंने कुछ देसी जुगाड़ किया हुआ है, बोतल की ढक्कन में कुछ छेद किए हुए हैं और उनसे मैं इस तरह से पानी इसमें छिड़क रही हूँ फ्रेंड्स। तो इसी तरह से आपको इसमें पानी डालना है, नमी बनाए रखनी है इस तरह से। ऐसा नहीं है कि आपको एकदम ज़्यादा पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नमी बनाए रखनी है सिर्फ। और आप देखना हमारी कटिंग काफ़ी अच्छे से ग्रो हो जाएंगी, बेहद ही अच्छा रिजल्ट हमें मिलने वाला है इसका। इसकी अपडेट की वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी फ्रेंड्स। उस सर्दियों में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग भी इससे होगी। कब हमें इसको रिपोर्ट करना है, कैसे करना है, आने वाले टाइम में जब मैं इसको रिपोर्ट करूँगी अपडेट के साथ वीडियोस की शेयर करूँगी आपसे।
बेहद ही अच्छी हमारी कटिंग ग्रो होने वाली है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching Aaru Angel vlogs. ये देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा मैक्सिकन पिटूनिया का प्लांट। काफ़ी अच्छी फ्लोरिंग इस समय इस पर हो रही है। बरसात में बेहद ही अच्छी फ्लोरिंग होती है, परमानेंट प्लांट होते हैं ये। इसी तरह यह है मेरा सफ़ेद सदाबहार, देसी सदाबहार है। ये देखिए हमारा जो प्लांट है ये क्रिसमस का या एरोकेरिया पाम, ये भी इस वक्त काफ़ी अच्छी ग्रोथ पर है।